नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों, इस साल के Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 क्वेश्चन की हमने सीरीज स्टार्ट की थी और ये इस क्वेश्चन सीरीज का लास्ट पार्ट है। इसमें जो है इस साल के मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। और देखो दोस्तों, ये जो 500 क्वेश्चन है ना, ये काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सभी क्वेश्चन को हमने बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में हल किया है। तो यदि आपने हमारे पुराने वीडियो नहीं देखे तो आप हमारे पुराने वीडियो भी देख सकते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, 2020 में किसे 29वां सरस्वती सम्मान दिया गया? तो देखिए दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो लेक्चर में लाया हूं, यदि आपको पहले से किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लगाएं, इसके बाद मैं आंसर बताऊंगा। और क्वेश्चन के रिलेशन में जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बन सकते हैं उन सभी फैक्टों को समझाऊंगा। तो देखिए दोस्तों, इस साल 2020 में 29वां सरस्वती सम्मान जो है ये दिया गया है वासुदेव मोही को। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और एक्स्ट्रा फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो वासुदेव मोही हैं ये सिंधी भाषा के लेखक हैं, ठीक है। और इनको ये जो पुरस्कार है अपनी कहानी संग्रह चेकबुक के लिए दिया गया है। इस कहानी संग्रह चेकबुक में इन्होंने वंचित समाज के दुख दर्द का वर्णन किया है, ठीक है। और देखिए दोस्तों, जो सरस्वती सम्मान है इसकी शुरुआत कब से हुई थी? तो 1991 में के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा सरस्वती सम्मान की शुरुआत करी गई थी। और ये जो पुरस्कार है ये आठवीं अनुसूची में वर्णित 22 भाषाओं में से प्रकाशित सर्वश्रेष्ठ कृति के लिए दिया जाता है, ठीक है। हम बात करें पहला सरस्वती सम्मान किसको दिया गया था, तो 1991 में पहला सरस्वती सम्मान जो है ये हरिवंश राय बच्चन, अमिताभ बच्चन के पिताजी को दिया गया था। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में जारी मानव विकास सूचकांक 2020 में प्रथम स्थान पर कौन सा देश रहा है? तो देखिए दोस्तों, जो मानव विकास सूचकांक है ये इंपॉर्टेंट सूचकांक होता है, ये पूछा जाता है, ठीक है। इसको इंग्लिश में कहा जाता है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स और शॉर्ट में इसको एचडीआर या फिर एचडीआई कहा जाता है, ठीक है। तो एचडीआई 2020 की यदि हम बात करें कि प्रथम स्थान पर कौन सा देश है, तो नॉर्वे देश जो है ये प्रथम स्थान पर है। और हम एक्स्ट्रा फैक्ट को डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, इसको शॉर्ट में यूएनडीपी कहा जाता है, तो यूएनडीपी के द्वारा मानव विकास रिपोर्ट 2020 जारी की गई है। इस रिपोर्ट में एक सौ नवासी देशों को उनके मानव विकास सूचकांक की स्थिति के आधार पर रैंकिंग प्रदान की गई, ठीक है। देखिए दोस्तों, जो एचडीआई है इसकी गणना के अंतर्गत तीन संकेतक शामिल होते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है Gk में कि एचडीआई की जब गणना होती है तो उसमें कितने संकेतक शामिल होते हैं, कौन-कौन से संकेतक शामिल होते हैं, तो तीन संकेतक शामिल होते हैं। एक तो होता है जीवन प्रत्याशा सूचकांक, दूसरा होता है शिक्षा सूचकांक और तीसरा होता है आय सूचकांक। ये तीन सूचकांक शामिल होते हैं। और इस इंडेक्स की यदि हम बात करें तो इस इंडेक्स में प्रथम स्थान पर कौन सा देश रहा है, तो नॉर्वे रहा है। और आयरलैंड एवं स्विट्जरलैंड दोनों संयुक्त रूप से दूसरे स्थान पर रहे हैं। और जो नाइजर है ये सबसे निचले पायदान पर रहा है, ठीक है, यानी कि एक सौ स्थान पर रहा है। और एचडीआर या फिर एचडीआई में हम बात करें अपने देश भारत की क्या कंडीशन है, तो अपना देश भारत जो है ये 131वें स्थान पर है, ठीक है। और यहाँ से एक और स्टेटिक Gk का क्वेश्चन पूछा जाता है कि एचडीआई की अवधारणा का विकास किसने किया था? तो एचडीआई की अवधारणा का विकास जो है पाकिस्तान के अर्थशास्त्री महबूब उल हक ने किया था, ठीक है। ये स्टेटिक Gk का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में अम्मा मिनी क्लिनिक योजना को शुरू किया है? तो दोस्तों अम्मा मिनी क्लिनिक योजना को शुरू किया है तमिलनाडु राज्य सरकार ने। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और सारे फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, हाल ही में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी ने अम्मा मिनी क्लिनिक योजना को शुरू किया है, ठीक है। इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो जन स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे को मजबूत करना इस योजना का प्रमुख उद्देश्य है। और देखिए दोस्तों, ये जो अम्मा मिनी क्लिनिक हैं ये कहाँ पर खोले जाएंगे? तो ये उन इलाकों में खोले जाएंगे जहाँ पर बड़ी संख्या में गरीबी आबादी निवास करती है और जहाँ पर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र उपस्थित नहीं है, जहाँ पर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र नहीं खोले गए हैं वहाँ पर ये क्लिनिक खोले जाएंगे, ठीक है। बात हुई है तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु की राजधानी क्या है? चेन्नई है। यहाँ के सीएम कौन है? तो के पलानीस्वामी है। और यहाँ के गवर्नर कौन है? तो बनवारी लाल पुरोहित जो हैं ये यहाँ के गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय अमेरिकी व्यक्ति को टाइम मैगजीन की हीरोज ऑफ 2020 सूची में शामिल किया गया? तो देखिए दोस्तों, टाइम मैगजीन की हीरोज ऑफ 2020 सूची में शामिल किया गया है राहुल दुबे को। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये राहुल दुबे की फोटो है। देखिए दोस्तों, हाल ही में अमेरिकी मैगजीन टाइम द्वारा हीरोज ऑफ 2020 सूची जारी की गई। इस सूची में भारतीय अमेरिकी व्यक्ति राहुल दुबे को स्वास्थ्य के क्षेत्र में काम करने एवं जरूरतमंद व्यक्तियों को आश्रय देने के लिए शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किसे स्वामी विवेकानंद कर्मयोगी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों स्वामी विवेकानंद कर्मयोगी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है जादव पायेंग को। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये जो आप फोटो देख पा रहे होंगे ये जादव पायेंग की फोटो है, ठीक है। और देखिए दोस्तों, जो जादव पायेंग हैं इनको फॉरेस्ट मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो ये असम राज्य से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और इन्होंने अपनी खुद की मेहनत से एक पूरा फॉरेस्ट यानी कि एक पूरा जंगल डेवलप किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 दिसंबर 2020 को विजय दिवस का कौन सा संस्करण मनाया गया? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस साल 16 दिसंबर को विजय दिवस का उनचासवां संस्करण मनाया गया। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, भारत में हर साल 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है, ठीक है। 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है। भारत पाकिस्तान का युद्ध कब शुरू हुआ था? तो 3 दिसंबर 1971 को शुरू हुआ था, ठीक है। और 13 दिन बाद 16 दिसंबर को पाकिस्तान ने आत्मसमर्पण कर दिया था, ठीक है। इसी के उपलक्ष्य में हम हर साल 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाते हैं, ठीक है। विजय दिवस जो है ये पाकिस्तान पर भारत की जीत में भारतीय वीर पुरुषों की सेवा, वीरता और बलिदान को याद करने के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है 2020 में छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन भारत के किस राज्य में किया गया? तो देखो दोस्तों 2020 में छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन जो है ये किया गया गोवा में। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और गोवा की राजधानी क्या है? तो गोवा की राजधानी दोस्तों पणजी, ठीक है। और पणजी से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये जो पणजी है ये किस नदी के किनारे स्थित है? तो जो पणजी है ये मांडवी नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और देखिए दोस्तों जो छत्तीसवीं राष्ट्रीय खेल हुए हैं, ठीक है, तो इनका शुभंकर क्या था? तो बुलबुल रोबी गुला, ठीक है, बुलबुल रोबी गुला जो है ये छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का शुभंकर था, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के पहले कैलाश मानसरोवर भवन का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो दोस्तों देश के पहले कैलाश मानसरोवर भवन का उद्घाटन किया गया है गाजियाबाद यूपी में। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए देश के पहले कैलाश मानसरोवर भवन का उद्घाटन किया है। कहां पर किया है? तो गाजियाबाद में किया है। गाजियाबाद कहां पर स्थित है? तो यूपी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, फिट इंडिया मिशन के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो देखिए दोस्तों फिट इंडिया मिशन के जो brand ambassador हैं वो हैं शिल्पा अग्रवाल। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों ये जो फिट इंडिया मिशन है इसकी शुरुआत पूछी जाती है कि इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो इसकी शुरुआत की गई थी 29 अगस्त को, ठीक है। 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस होता है, ठीक है। तो 29 अगस्त 2019 को फिट इंडिया मिशन की शुरुआत की गई थी। शुरुआत किसने करी थी? तो माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संगठन ने 2021 के लिए रचनात्मक अर्थव्यवस्था का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है? तो दोस्तों रचनात्मक अर्थव्यवस्था का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2021 को किसने घोषित किया है? तो ये किया है यूनेस्को ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब दोस्तों बात यहाँ पर हुई है यूनेस्को की, तो जो यूनेस्को है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation इसका फुल फॉर्म होता है। हिंदी में इसको संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन कहा जाता है। स्थापना हुई थी 1945 में। हेडक्वार्टर जो है ये पेरिस फ्रांस के अंदर स्थित है। और इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो आंद्रे अजोलो जो है इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, किस बंदरगाह का नाम बदलकर दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया?
तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो कांडला बंदरगाह है, ठीक है, जो कांडला बंदरगाह है इसका नाम बदलकर दीनदयाल बंदरगाह रखा गया है, ठीक है। और जो कांडला बंदरगाह है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये जो है गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है, ठीक है, गुजरात के कच्छ जिले में ये बंदरगाह स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कौन online educational platform class plus के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? तो देखिए दोस्तों, जो क्लास प्लस है ये ऑनलाइन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है, ठीक है, और इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो सौरभ गांगुली इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों, जो सौरभ गांगुली हैं ये वर्तमान में बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं, ठीक है, और ये आप लोग जानते होंगे ये फेमस भारतीय क्रिकेटर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो दोस्तों फिरोज शाह कोटला स्टेडियम जो है इसका नाम बदलकर रखा गया है अरुण जेटली स्टेडियम। तो इस क्वेश्चन का वी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, हिमा कोहली किस राज्य की हाई कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस बनी है? तो देखिए दोस्तों, जो हेमा कोहली हैं ये इनका फोटो है, ठीक है, और ये जो है ये तेलंगाना की पहली महिला चीफ जस्टिस बनी है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखिए दोस्तों, जो हेमा कोहली हैं ये दिल्ली हाई कोर्ट की जज थी, जो कि प्रमोट होकर तेलंगाना हाई कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, किस राज्य की सोहराई और कोहबर कला को जीआई टैग दिया गया है? तो देखिए दोस्तों, जो सोहराई और कोहबर कला है ये किस राज्य की कला है? तो दोस्तों ये जो है ये झारखंड की एक कला है, एक आर्ट है, ठीक है, झारखंड की एक कला है, एक आर्ट है, और इसको रिसेंटली ही जीआई टैग दिया गया है, तो आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है दोस्तों, किस राज्य की कंधमाल हल्दी को जीआई टैग दिया गया है? तो देखिए दोस्तों, जो कंधमाल हल्दी है ये उड़ीसा की हल्दी है, ठीक है, कहाँ की? ये उड़ीसा की हल्दी है और इसको हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। और देखिए दोस्तों, कंधमाल हल्दी के अलावा दो और हल्दियां हैं जिनको जीआई टैग दिया गया है। एक तो है सांगली हल्दी, ये कहाँ की है? ये महाराष्ट्र की है, ठीक है। और दूसरी कौन सी है? तो दूसरी है इरोड हल्दी, ये कहाँ की है? ये तमिलनाडु की है। तो ये तीन हल्दियां हैं जिनको रिसेंटली ही जीआई टैग दिया गया है। तो तीनों हल्दियों के नाम और वो किस राज्य से हैं ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, यूरोपीय कराटे चैंपियनशिप 2021 की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? तो दोस्तों यूरोपीय कराटे चैंपियनशिप 2021 की मेज़बानी जो है ये करेगा क्रोएशिया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। जो क्रोएशिया है ये यूरोप महाद्वीप में स्थित है। इसकी राजधानी क्या है? तो जाग्रेब इसकी राजधानी है। इसकी करेंसी क्या है? तो क्रोएशियाई कुना जो है यहाँ की करेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना स्थापित किया जाएगा? तो देखिए दोस्तों, दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना जो है ये स्थापित किया जाएगा तमिलनाडु में। डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों, जो ओला कंपनी है, ठीक है, ओला कंपनी भारत के तमिलनाडु में 2400 करोड़ के 2400 करोड़ के निवेश से दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना स्थापित करेगी, ठीक है। और इसके लिए ओला ने तमिलनाडु सरकार से समझौता भी कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, पशुधन न्याय योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो देखिए दोस्तों, जो पशुधन न्याय योजना है ये शुरू की है छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पशुपालन को व्यावसायिक रूप से लाभदायक बनाने एवं सड़कों पर जो आवारा पशु घूमते हैं उनकी समस्याओं को खत्म करने के उद्देश्य से पशुधन न्याय योजना की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, वैश्विक नवासा नवाचार सूचकांक 2020 में भारत का रैंक क्या है? तो देखिए दोस्तों, वैश्विक नवाचार सूचकांक 2020 में अपना देश भारत जो है ये 48वें स्थान पर है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, यदि हम बात करें 2019 में, तो 2019 में भारत इस इंडेक्स में बावनवें स्थान पर था और इस साल 48वें स्थान पर है, ठीक है। इस सूचकांक के अंतर्गत विश्व के सभी देशों की अर्थव्यवस्थाओं को नवाचार परिणामों के आधार पर रैंकिंग दी जाती है। ये जो सूचकांक है ये वैश्विक बौद्धिक संपदा के द्वारा जारी किया जाता है और इस सूचकांक में पहला स्थान किसका है तो स्विट्जरलैंड का है, दूसरा किसका है तो स्वीडन का है और तीसरे किसका है तो अमेरिका का है। और अपने देश भारत कौन से स्थान पर है तो ये 48वें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। इसी क्रम में एक और क्वेश्चन पूछा गया है कि वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2020 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो दोस्तों वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2020 में अपना देश भारत जो है ये 89वें स्थान पर रहा है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। वैश्विक जोखिम सूचकांक जो है भू भूकंप, बाढ़, सूखा और समुद्री स्तर में वृद्धि जैसी आपदाओं के आधार पर तैयार किया जाता है, ठीक है। इनकी जो आपदाएं आती हैं इनके आकलन की गणना की जाती है, उसके आधार पर ये रिपोर्ट जो है जारी की जाती है, ठीक है। इस रिपोर्ट में यदि हम बात करें टॉप थ्री देशों की, तो जो वनुआटू देश है ये प्रथम स्थान पर है, जो टोंगा है ये दूसरे स्थान पर है, जो डोमिनिका है ये तीसरे स्थान पर है और अपना देश भारत जो है ये 89वें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नसीम अल बहर संयुक्त नौसेना अभ्यास 2020 भारत और किस देश के बीच में संपन्न हुआ है? तो देखिए दोस्तों, नसीम अल बहर इसकी हम बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो इस साल इसका कौन सा वर्जन था? तो इस साल इसका बारहवां वर्जन था, ठीक है। और ये किस किस के बीच में संपन्न हुआ है? तो ये अपने देश भारत और ओमान के बीच में संपन्न हुआ है, ठीक है। और देखिए दोस्तों, ओमान जो है इसकी राजधानी पूछी जाती है, तो ओमान की राजधानी क्या है? मस्कट जो है ये ओमान की राजधानी है, ठीक है। मस्कट जो है ये ओमान की राजधानी है।
और देखिए दोस्तों ओमान की मुद्रा क्या है, तो ओमानी रियाद जो है ये ओमान की मुद्रा है, ठीक है। और जो नसीम अल बहर संयुक्त नौसेना अभ्यास है, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया, तो इसका आयोजन किया गया है अपने देश के गोवा में, ठीक है। तो ये तीन चार फैक्ट आपको यहाँ से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है अकबर पदमसी जिनका हाल ही में निधन हो गया है वह कौन थे? तो देखिए दोस्तों जो अकबर पदमसी हैं ये फेमस पेंटर यानी कि चित्रकार थे। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों जो अकबर पदमसी हैं इनका जनवरी 2020 में इक्यानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। ये फेमस पेंटर थे और अकबर पदमसी जो हैं ये गुजरात राज्य से बिलोंग करते हैं। इनको जो है 2020 में पद, 2010 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत और किस देश के बीच संयुक्त नौसेना अभ्यास इंद्र नेवी 2020 का आयोजन किया गया? तो देखिए दोस्तों इंद्र नेवी 2020 का आयोजन किया गया है अपने देश भारत और रूस की सेना के बीच में। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों जो इंद्र नेवी संयुक्त नौसेना अभ्यास है ये द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि इसका आयोजन हर दूसरे साल किया जाता है और इस साल जो है इसका आयोजन कब किया गया, तो सितंबर 2020 में किया गया। और सबसे महत्वपूर्ण ये होता है कि इसका आयोजन कहाँ किया गया, तो बंगाल की खाड़ी में इसका आयोजन किया गया। और इसका वर्जन भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, कोई भी नौसैनिक अभ्यास है उसका वर्जन भी हमें याद होना चाहिए। तो इसका ग्यारहवां वर्जन था, ठीक है। और पिछला जो इंद्र नेवी नौसेना अभ्यास हुआ था ये हुआ था 2018 में, ठीक है, क्योंकि ये द्विवार्षिक है। कहाँ पर हुआ था, तो ये विशाखापत्तनम में आयोजित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 26 जनवरी 2021 को भारत के बहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि कौन होंगे? तो देखिए दोस्तों 26 जनवरी 2021 को भारत के बहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि होंगे ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ये बोरिस जॉनसन की फोटो है, ठीक है। और देखिए दोस्तों यदि हम बात करें इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2020 समारोह के मुख्य अतिथि कौन थे, तो वो थे ब्राजील के राष्ट्रपति जेयर बोल्सोनारो, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। यहाँ पर दोस्तों हमारे 500 क्वेश्चन करंट अफेयर्स के कवर हो गए हैं। अब अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं हमारे प्रीवियस वीडियो से। क्वेश्चन में पूछा गया है कि चौदहवें एशियाई फिल्म पुरस्कार 2020 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार प्रदान किया गया है। आपके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, यदि आप चाहें तो एशियाई फिल्म पुरस्कार 2020 के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ, अपने भाई बहन के साथ इस वीडियो को शेयर करें। जो नए स्टूडेंट हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में दबा लें बेल आइकन, ताकि जब भी मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। और देखिए दोस्तों, जो इस साल के Current Affairs के 500 क्वेश्चन की सीरीज हमने स्टार्ट की थी वो आज ख़त्म हो गई है, ठीक है। और हर वीडियो लेक्चर में हमने जितने क्वेश्चन सेलेक्ट किए थे, जितने क्वेश्चन ऐड किए थे, उन सभी क्वेश्चन को हमने इसी प्रकार से बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में समझाया है, हल किया है। तो यदि आप चाहें तो हमारे पुराने वीडियो भी देख सकते हैं, प्ले लिस्ट को विजिट करके प्ले लिस्ट मैंने बना दी है और आई बटन में मैंने लिंक डाल दी है, तो आप यहाँ से हमारे सारे वीडियो देख सकते हैं, या फिर मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दी है तो यहाँ से भी आप हमारे सारे वीडियो देख सकते हैं। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।